दोस्तों, आज हम बात करेंगे फैमिली ट्रिक में तीन आठ चार नौ की फैमिली की। शानदार फैमिली है, जानदार फैमिली है, बढ़िया काम करके देती है, अपना बढ़िया से खेल में बिजी रहती है कि भैया रोजाना हर दूसरे दिन इसमें से गेम पास होनी ही होती है, इनमें से गेम खुलनी ही होती है। मैटर करता है आपको कितना इसके बारे में पता है और कब कब ये जोड़ी आपके लिए इस्तेमाल करने योग्य हो सकती है, इस्तेमाल करने में आ सकती है। तो ज़्यादा समय ना ख़राब करते हुए शुरू करते हैं। अगर आपको इस फैमिली में से नंबर खुलते देखने को मिलता है तो सबसे पहले आपको आजमाना है तिरतालीस का खेल, जो कि बेहतरीन खेल है। तिरतालीस और चौंतीस का दोनों ही जोड़ी अपने आप में सुपी सुपर हैं, बेस्ट हैं। चौंतीस भी उतनी मजबूत है जितनी तिरतालीस मजबूत है। इसके अलावा जोड़ी मजबूत रहेगी आपकी अंठानवे की। बढ़िया काम करके देती है जोड़ी। अगर आपको दिख जाए कि भैया चौंतीस खुली है तो समझ जाना कि अब यहाँ से अंठानवे खुलने का समीकरण बन रहा है। अगर अंठानवे खुल रही है तो समझ जाओ कि इस फैमिली में से नंबर खुलने वाले हैं। अब ये इस्तेमाल करने के ऊपर है कि आप क्या इस्तेमाल करते हो, कैसे इस्तेमाल करते हो और कहाँ इस्तेमाल करते हो। जहाँ इस्तेमाल करने की बात आएगी ना तो अपने कुमार भाई का नाम आएगा। इनके पास आप अपना गेम इस्तेमाल कर सकते हो, लिखवा सकते हो, मेरी जिम्मेदारी मेरे विश्वास पर। सभी का लेन देन बड़े ही शानदार तरीके से किया जाता है। गेम पास होते ही पैसे डाल दिए जाते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप भी अपना खेल इनके पास आजमा सकते हैं। जो भी आपका खेल हो, चाहे तो ट्रिक का खेल हो, चाहे आप रोजाना वीडियो देखते हो उसमें से खेल हो, कोई भी खेल हो, आप बेफिक्र होकर इनके पास खेलिए। मेरी जिम्मेदारी मेरे विश्वास पर। आपको खेलने का तरीका पसंद आए, आपको खिलाने का तरीका पसंद आए तो और भी लोगों को जुड़वा कर अपना सहयोग दे सकते हैं। बढ़िया जगह है जहां पर आप विश्वास दिखा सकते हैं। कुमार भाई के साथ जुड़िए, मेरी जिम्मेदारी मेरे विश्वास पर। अब यहाँ से बढ़ते हैं अगली जोड़ी पर, जो कि रह सकती है आपकी अड़तालीस की। अड़तालीस के चांस भी उतने ही बेहतरीन हैं जितने आपके तिरतालीस, चौंतीस, अंठानवे के बन रहे हैं। साथ में आपका बनती है एक जोड़ी उनतालीस की। देखो दोस्तों, आपने ये जोड़ियां अगर कहीं पर भी खुली देख ली, दिसावर में, श्री गणेश में, फरीदाबाद में, दिल्ली बाजार में, गाजियाबाद में, गली में, समझ जाना इस फैमिली में से दोबारा से गेम खुलने वाला है। और तब आपको पता होना चाहिए कि कौन सी जोड़ियां सबसे बेस्ट रह सकती हैं। जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूं, जब कभी हम आपस में कोई खेल खेलते हैं और वो टीम खेल हो, मान के चलो मैं गुल्ली डंडा खेल रहा हूं, मैं बैट बॉल खेल रहा हूं, मैं कुछ भी खेल रहा हूं, तो हम जब टीम चुनते हैं ना, तो हम सबसे पहले उन चेहरों को चुनते हैं जिन पर हमें विश्वास होता है कि ये इस खेल में महारथी है, जहां हम खेल रहे हैं, जिस जगहों पर हम खेल रहे हैं और जो हम आपस में खेल रहे हैं, इनमें सबसे बेस्ट खिलाड़ी यही है। तो जो कप्तान होता है सबसे पहले बेस्ट खिलाड़ियों को चुनता है। तो वही हम भी कर रहे हैं कि भैया अगर तीन आठ चार नौ का खेल खुले तो हमारे पास वो जोड़ियां होनी चाहिए जो हमें सबसे पहले फ़ायदा दिला सकें। फ़ायदा लेना बहुत आसान है, बस पता होना चाहिए कि भैया कब क्या कुछ क्या बेहतरीन रह सकता है। यही आपको विजेता बनाता है, यही आपको बड़ा खिलाड़ी बनाता है। अगर आप तीन आठ चार नौ का खेल खुला है और खेल कुछ और रहे हो तो भैया फिर वो आपको पासिंग तो दिलवा सकता है, लेकिन वो सफलताएं नहीं दिलवाएगा जिसके आप हकदार हो या जो आपको मिलनी चाहिए। लेकिन अगर तीन आठ चार नौ के खुलने के बाद आप कुछ इस प्रकार की जोड़ियां खेलते हैं तो आप देखोगे कि एक से दो पासिंग, दो से तीन पासिंग मिलना आपके लिए कितना आसान हो जाएगा। और ये ट्रिक आपको जीवन भर फ़ायदा देगी, ज़िंदगी भर आपके लिए कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ लेती आती रहेगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करोगे, अपना बढ़िया से जो सपोर्ट है कमेंट के द्वारा भी ज़रूर करोगे। इन्हीं शब्दों के साथ वीडियो समाप्त करते हैं। जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी भाइयों को राम राम, नमस्कार, ढेर सारा प्यार।